बस्ती जिले में बे मौसम बरसात ने किसानों की चिंता बढ़ा दी बे मौसम बारिस और ओला पढ़ने से हरायात असिल में किसानों का भारी नुक्सान हुआ है बारिस और ओला से बड़े पैमानों पर सरसो आलू और सिजनल सबजियों की फसलों को भारी नुकसान हुआ है बरबाद फसल को देख किसानों के चेहरे पर चिंता साफतर पर दिख रही है जनौरी के महीने में असी प्रत्सत सरसों की फसल में पूला जाते हैं और आलू की खोदाई चालू हो जाती है कुछ सरसों की फसलों में दाने निकलने लगते हैं लेकिन अचानक भारी बरसात रात में पड़े ओला ब्रिष्टी के कारण काफी फसल जमी दोज हो गया है फसलों की डंठल तूट गई है बेमौसम बरसात वह ओला ब्रिष्टी के चलते किसानों के चेरे पर मायूसी चा गई है जहां एक तरफ किसानों को भारी बरसात से दान की फसल पानी में गिर कर बरबाद हो गई थी तो वहीं दूसरी तरफ अब सरसों गेहूं आलू और मटर की फसल ओला गिरने से बरबाद हो रही है फसलों के नुक्सान के आकलन के लिए टीम लगा कर सर्वे कराया जा रहा है बीमा कंपनी को भी नुक्सान फसलों के आकलन करने का निर्देश दिया गया है दखाए इस शम्मन्द में उप क्रिशी नीदेशक अनिल कुमार ने क्या कुछ कहा अगर फसलों में नुक्सान होगा तो बीमा कंपनी साथ में रहेगी उनको लॉसेस की वो हो सकते कि अन्था आगर लॉस नहीं है बहुत कम है तो आगे फसल में सुधार हो सकता है तो पचातर पारसंट नुक्सान होई है तो मौसम कितना जिन से खराब है कितने बड़े बड़े गिरे थे रात में लगभग आधी इंची एक इंची करीब तो क्या कहेंगे सरकार से कहेंगे हम लोग इसका मुआओजा दिलाए पानी लग गया है अलू की फसलों कभी नुक्सान हुआ है गन्ना भी गिर गया है सब लोट पोट हो गया तो मौसम साफ हुआ अभी तो मौसम विभाग के निसार लगभग है तीस तारीक ठंधा कोर मौसम जो है खराब रहेगा चिताओनी जाईरी है तो कितना जिन से खराब है खराब है तो कल बरसाथ ज्यादा तेज हो गई हाँ बहुत त्यत मैं कम से कम यक फिट पानी भरा तो फसले बर्बाद हो गई कितना नुक्सान हुआ होगा लगब भी तो आज भी वर्षात का मतलब कुछ बन रहा है कि वर्षा होगी तो गर्बर है बर्षात होई सकत है भी झाल झाल